हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Educational में। नई शिक्षक भर्ती के ऊपर आप लोगों के लगातार कमेंट आ रहे थे, उस पर एक विश्लेषित चर्चा इस वीडियो में करेंगे। जैसा आप सभी को पता है मित्रों कि नई शिक्षक भर्ती का उद्गार तभी हो सकता है, तभी संभव है, जिसको लेकर मैंने कई बार बोला है कि यूपीटीटी की परीक्षा जब तक संपादित नहीं होगी तब तक नई शिक्षक भर्ती का आगाज, नई शिक्षक भर्ती से संबंधित कोई विज्ञापन, कोई न्यूज़ आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो चूँकि कल आप सभी को अपडेट मिली कि यूपीटीटी 2020 को संपादित करने के लिए advertisement, full advertisement, full notification जारी कर दिया गया पीएनपी के द्वारा, परीक्षा नियामक प्राधिकारी जो एलनगंज प्रयागराज में है, और इनके द्वारा ही परीक्षा कंडक्ट कराई जाएगी। इनके द्वारा ही शिक्षक भर्ती को लेकर आगे की बातचीत प्रारंभ होगी। तो इसमें कई चीज़ें हैं जिस पर हम चर्चा करेंगे। पहली बात तो सबसे स्पष्ट समझ लीजिए कि यूपीटेट होने के बाद ही आपकी नई शिक्षक भर्ती आएगी। यूपीटीटी का आगाज हो चुका है 25 जुलाई को। यूपीटेट 2020 सकुशल संपादित होने की नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है, पहली बात। दूसरी बात, परीक्षा संपादित होने के बाद यूपीटेट में कई चरण आते हैं। इन चरणों में कोर्ट कचहरी वाला भी चरण सम्मिलित रहता है। तो उम्मीद शुरुआत में तो हम यही करते हैं कि ऐसा कुछ ना हो, जिस प्रकार से इन्होंने सारी चीज़ें कंडक्शन को लेकर अपना शेड्यूल जारी किया गया है, उसी शेड्यूल के अंतर्गत इनका काम हो। यानी कि 25 जुलाई को यूपीटीटी कंडक्ट कराई जाए और अगले 25 दिन बाद यानी कि 20 अगस्त को, जुलाई के बाद अगस्त, आपका रिज़ल्ट अनाउंस करने की बात की जा रही है। यानी मोटे-मोटे तौर पर अगर हम कहें तो ये दो माह का, माफ़ करिएगा, ये एक माह का पूरा अंतराल है परीक्षा कंडक्शन को लेकर सारी चीज़ें। और आपके ऑनलाइन फॉर्म आपने देख लिया था, 11 मई से रजिस्ट्रेशन और ग्यारह मई को नोटिफिकेशन आएगा कंप्लीट, 18 से रजिस्ट्रेशन वाली बात सारी चीज़ें हैं और जून के स्टार्टिंग तक ये सारी चीज़ें चलेंगी। तो अब बात आती है नई शिक्षक भर्ती का जो इंतज़ार कर रहे हैं प्रशिक्षु, बीएड के हैं, बीडीसी के हैं, डीएलएड के हैं, बीएलएड के हैं, उनको क्या करना चाहिए इस अंतराल में या ये जो अभी गैप मिला हुआ है। देखिए, पहली बात तो इतना समझ लीजिए, जो ये सरकार है वो इक्यावन हज़ार प्लस भर्ती संबंधित अपनी नोटिफिकेशन को जारी करेगी। कब? जब यूपीटेट कंप्लीट होगा, और ये होगा आपके साल के अंत में, क्योंकि सबकी निगाहें थी यूपीटेट को लेकर, और उसी के बाद कम से कम मिनिमम आपको दो माह का समय देना ही देना है। लेकिन आप अगर इसको लेकर संतुष्ट हैं कि अभी हमारे पास बहुत लंबा समय है, तो अपनी कमियों को, अपनी खामियों को, अपनी कमजोरियों को मजबूती प्रदान करने का ये समय है। अगर इसको आपने दे दिया, यकीन मानिए ये जो आएगी नई शिक्षक भर्ती प्राथमिक की, इसके बाद आपके पास लंबे अंतराल तक बड़ी भर्ती कोई नहीं आएगी। इस बात को गांठ बांध कर रख लीजिए, इस बात को अपने दिमाग में फिट कर लीजिए कि आपको प्राथमिक में अध्यापक पद पर सुशोभित तो होना है तो इससे अच्छा मौका दोबारा नहीं मिलेगा। समय काफ़ी है आपके पास, इसमें आप बहुत ही बेहतर अचीव करने के लिए आप प्रेरित हो सकते हैं। बेशक आपके एकेडमिक रिकॉर्ड बहुत कम होंगे, बेशक सी बात है, आपने बहुत पहले ही सारी चीज़ें संपादित की है या उस समय आपका संसाधन उतना नहीं रहा, आपने बहुत अच्छे से नहीं एग्ज़ाम दिया, आपके मेरिट डाउन रहे होंगे, आपके एकेडमिक्स मार्क्स कम रहे होंगे, लेकिन ये मौका अगर आपने बहुत बेहतर एग्ज़ाम दे दिया और आपने बहुत अच्छे अंक हासिल कर दिए तो आपको प्राथमिक में अध्यापक पद पर उस कुर्सी पर बैठने से कोई नहीं रोक सकता। इस बात को गारंटी मान लीजिए, इस बात को बहुत अच्छे से। तो करना क्या है? करना यही है कि जो समय मिला हुआ है उसको बहुत फोकस होकर, बहुत ध्यान देकर उस पर काम करना है, जो भी समय मिला हुआ है इसमें आपको। गणित में अधिकतर लोगों को परेशानियां होती हैं, जो लोग नॉन साइंस स्ट्रीम के होते हैं, नॉन मैथमेटिक्स ग्रुप के होते हैं, उनको काफ़ी तकलीफ़ होती है, उन बहनों को काफ़ी तकलीफ़ होती है गणित के प्रश्नों को सॉल्व करने में। तो ये जो समय है यह हम हमको मतलब एक अचीवमेंट के रूप में मिला हुआ है, एक अ, संसाधन में परिवर्तित करने के लिए, हमको अपने नंबरों में इजाफा करने के लिए, अपने एकेडमिक अंकों में सुधार के लिए ये समय हमको मिला हुआ है। तो इसको बहुत अच्छे से फोकस करना पड़ेगा आप सभी को। तो इसको बहुत अच्छे से समझ लीजिए। और शिक्षक भर्ती के लिए जो भी आपके डाउट्स हैं वो आप पूछ सकते हैं, बिल्कुल परेशान नहीं होना है किसी को, सारा कुछ सारा कुछ सेटिस्फाइड है, है ना, सबको सेटिस्फाइड करने की जिम्मेदारी है मेरी। जो भी प्रश्न आपके आएंगे उसका अनु, अनुरूप मैं आपको उत्तर दूंगा, इस बात को बहुत अच्छे से समझ लीजिए, ठीक है। बाकी आप सभी को ढेरों शुभकामनाएं। आने वाले समय के लिए आप कुछ बेहतर अचीव करने की दिशा में अग्रसर हों, ऐसी प्रभु से कामना है। Best of luck, thank you so much.